लोकुष नगर में कनिष्ट आपूर्थी आधिकारी को उनके दफ्तर से 25,000 की रिस्वत नेते दंगे हाथों गिरफतार किया गया है लोकायत पुलिस सागर की एकारवाही लोकुस नगर के जनपद पंचायत परिसर में स्थित कनिष्ट आपूर्त अधिकारी के दफ्तर में उन्हें रंगे हाथों पकड़ा गया है धनी राम धुर्वे हैं कनिष्टा पूर्त अधिकारी 25,000 रुपए की रिस्वत मांगी थी और रंगे हाथों गिरफ्तार हुए हैं लोकायत पुलिस सागर की टीम ने कारवाही की है शिकायत करता समीत प्रबंधक राजेंदर राजपूस से मांगी थी रिस्वत दो रुपए प्रतिकुंटल के हसाब से संपूंड खरीदी जो गेहुं और चने की की गई थी उस संपूर खरीदी में दो रुपए प्रतिकुंटल के साथ से ये रिस्वत की मांग की गई थी समीती प्रबंधक का टहरा राजेंदर राजपूर से और समीती प्रबंधक के द्वारा उक्त सिकायत लोगायत बुलिस सागर से की गई वोगैतर की टीम ने शिकायत की पुष्टी होने पर आज शाम रंगे हाथों गिरफ्तार किया है गनिस्ट का पूर्ती अधिकारी धरी राम दूरवे को उनके दफ्तर में एक आरवाई हुई हैं रंगे हाथों पकले गए हैं को मिलता है कि शुपवर को आया सा में तो लोगकं सुकात की थी कर को आया सहा काменों कर् है रंगे कोना डिया है के मैं भी या girly भी आँपने टीमा बेने कितने रोपरे भी जताओ ते जिए जामा पक्तिती जह जाना । फट्रख मागा था कि बत्रख की अथा कोई दुस्ती नहीं था पैले दलालों से मांगते हैं तो मैं का मुझे नहीं तैंट जो तो अब यह पता नहीं है सुपनाएं तो यह प्रेव के वारे में खलाव इंद्र राश्वार के रीगारी देगाइब रिष्वत की मांग दी आ रही है पुटानों पे जो है सर्षो चनाइकी के लाइब इती है तो उसे प्रशिक तर्शिक किया शरी पाया और आज हमने तर्शिक कारवाईगी बहुत पच्छी सजार रुपी की रश्चा चाहिए रश्चार अधिनियम की लगारा साथ की सथ कारवाईगी